नमस्कार दोस्तों, मैं सतपाल वर्मा एच एस एस अपने YouTube channel SP Talks में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो का विषय है Commutation of Pension, जो कि आपके जो सी एस आर है हरियाणा सिविल सर्विसेज Pension रूल 2016 का चैप्टर 11 है। जब कर्मचारी रिटायर होता है अट्ठावन साल की आयु पर ग्रुप ए, बी और सी के कर्मचारी और 60 साल की उम्र में डी, ग्रुप डी के कर्मचारी और अन्य जुडिशियल ऑफिसर, उनको रिटायरमेंट के समय ऑप्शन देने का प्रावधान है कि वो अपनी Pension का हिस्सा कम्यूट करा सकता है, अर्थात एडवांस ले सकता है, एडवांस लेकर के अपनी Pension को कम करा कर सकता है। ये सारे प्रावधान सी एस आर में दिए गए हैं। इन्हीं के बारे में आज हम वीडियो में चर्चा करेंगे ताकि सभी कर्मचारियों को ज्ञान हो कि Pension के जब रिटायरमेंट होती है उसको एडवांस Pension के रूप में अर्थात Commutation of Pension जो कराई गई Pension को कम कराया जाना इसको बोलते हैं, अर्थात 40% तक का हिस्सा 10, 20, 30, 40% ले सकता है एडवांस रूप में और जुडिशियल ऑफिसर 50% तक का Commutation करा सकते हैं। इन सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे, कैसे मिलता है ये, कैसे इसकी कटौती होती है, क्या इसके प्रावधान हैं। देखिए आप अपने स्क्रीन पर।
ये देखिए दोस्तों, Haryana civil service Pension rule 2016, ये आपकी सी एस आर है और इसका चैप्टर है 11 Commutation of Pension. इसमें डेफिनेशन बताई गई है ये Commutation of Pension क्या है, कहाँ, रूल 8 के सीरियल नंबर 2 पर क्या बताया गया कि Commutation of Pension क्या है, कि इसका मतलब ये है कि जिस समय कर्मचारी रिटायर होता है उसको उसकी जो Pension बनती है उसका कुछ हिस्सा उसको लमसम एक मुश्त रकम के रूप में दे दिया जाए, किस हिसाब से, जो फार्मूला इस रूल में बताया गया है। अर्थात जिस समय कर्मचारी रिटायर होता है तो उसको एक मुश्त रकम ऐसी मिल जाए, उसके काम आए, वो मकान बना सकता है, कोई और अपनी लाइबिलिटी पूरी कर सकता है या उसको इन्वेस्ट भी कर सकता है भविष्य के लिए, और वो उसकी Pension का ही हिस्सा होगा और वो उसको बाद में किस्तों में वापस अदा करना होगा सरकार को। अब रूल 95 में बताया गया कि entitlement of Commutation of Pension, क्या हकदारी है इसकी, कैसे है, तो इसके बारे में बताया कि subject to provision in this rule, इन रूलों के प्रावधान की शर्तों के अनुसार कर्मचारी को रिटायरमेंट के समय में, नौकरी से रिटायर होने के समय वो हक रखता है किसका, अपनी Pension के Commutation कराने के लिए ऑप्शन दे सकता है।
अपने इच्छा जाहिर कर सकता है कि जी मेरी Pension जो है उसको कम्यूट कर दिया जाए, अब कम कर दिया जाए। Commutation का मतलब होता है कम करना, अर्थात उसमें से कटौती करना, वो पैसा एडवांस दे दिया जाए मुझे और मेरे Pension में से कटौती कर लेना। और वो कितना होता है दोस्तों, वो बताया गया fraction not exceeding forty percent of his pension. जो भी हिस्सा Pension का वो लेना चाहता है वो अधिकतम चालीस परसेंट Pension का हिस्सा ले सकता है, अर्थात दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, जो उसकी इच्छा हो उसके लिए उसको ऑप्शन देनी होगी रिटायरमेंट के समय। हालांकि इसके बारे में कहा है कि जो जुडिशियल ऑफिसर होते हैं, न्यायिक अधिकारी होते हैं, वो Pension पाने के लिए उनको पचास प्रतिशत तक की ऑप्शन देने की, की हकदारी है। वो पचास प्रतिशत तक ले सकते हैं और जुडिशियल से अन्य फोर्टी परसेंट, चालीस परसेंट तक अपनी Pension कम्यूट करा सकते हैं। अब इसको आप एक उदाहरण के रूप में मैं आपको समझाता हूँ। देखिए उदाहरण क्या है, ये मैं आपको समझाने के लिए उदाहरण बनाया है मैंने। देखिए ये बताया है कैटेगरी ऑफ एम्प्लॉइज, दो प्रकार की कैटेगरियां हैं, एक सिविल सर्विस की, एक जुडिशियल अर्थात न्यायिक। रिटायरमेंट के समय कर्मचारी जो बेसिक पे ड्रा कर रहा है ये वो है। हम पहले सिविल सर्विस का उदाहरण लेते हैं कि सिविल सर्विस का कर्मचारी है और वो जब रिटायर हुआ अट्ठावन साल की आयु पर, या चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी या ग्रुप डी का कर्मचारी है, वो साठ साल की आयु पर रिटायर होता है और जुडिशियल भी ऑफिसर वो सारे साठ साल पर होते हैं। ये अस्सी हजार रुपये वो बेसिक पे ले रहा था। Pension का फार्मूला है कि यदि उसकी बीस साल की सर्विस है at the time of retirement तो उसको अपनी Pension का फुल बेनिफिट मिलेगा, अर्थात फिफ्टी परसेंट ऑफ बेसिक पे मिल जाएगा। तो इस हिसाब से उसकी फिफ्टी परसेंट बेसिक पे चालीस हजार बनी। इसका उसने कराना है Commutation. अब ऊपर रूल में बताया कि चालीस प्रतिशत तक वो अपनी Pension को कम्यूट करा सकता है, अर्थात चालीस हजार का चालीस प्रतिशत तक वो दस भी परसेंट भी करा सकता है, बीस भी करा सकता है, पच्चीस, तीस, पैंतीस जितने भी करा सकता है, इच्छा उसकी, अप टू चालीस परसेंट। यहाँ पे उदाहरण हम मैक्सिमम का ले रहे हैं चालीस परसेंट का। चालीस हजार का जो उसकी Pension बनी उसका चालीस परसेंट बनता है सोलह हजार रुपया। सोलह हजार रुपये एक Commutation का हिस्सा बन गया, अर्थात इतनी कि वो कम्यूट करा सकता है। अब इस चालीस हजार में से सोलह हजार तो उसने कम्यूट करा लिया। तो अब ये लास्ट में मैं दिखा रहा हूँ आपको कि Pension कितनी बचेगी जो उसको मिलेगी।
क्योंकि सोलह हज़ार तो सरकार ने वापस लेने हैं ना, एक मुश्त दे रही है सरकार जब, तो उसमें से चालीस हज़ार में से सोलह हज़ार घटाए तो ये बच गए चौबीस हज़ार। अर्थात उसको चालीस हज़ार Pension प्रति माह ना मिल करके सोलह हज़ार रुपये कटौती के पश्चात चौबीस हज़ार उसको Pension मिलेगी और इस पर जो महंगाई भत्ता समय समय पर दे होगा वो भी मिलता रहेगा। अब ये जो है आपका सोलह हज़ार रुपये, ये आगे मैं बता रहा हूँ कि कब तक कटेगा, ये पंद्रह साल तक कटेगा, आगे आएगा, ये पंद्रह साल तक की कटौती है उसकी। लेकिन इसमें इस जुडिशरी सर्विस का भी समझना होगा। जुडिशरी सर्विस की अस्सी हज़ार रुपये बेसिक थी, जुडिशरी सर्विस में ऑफिसर हैं और वो चालीस हज़ार उनकी फिफ्टी परसेंट फुल Pension बनी, लेकिन वो फिफ्टी परसेंट Pension जो Pension है उसका फिफ्टी परसेंट कम्यूट करा सकते हैं, अर्थात चालीस हज़ार का फिफ्टी परसेंट बीस हज़ार बन गया तो वो बीस हज़ार रुपये कम्यूट हो जाएगी उनकी। चालीस हज़ार में से बीस हज़ार की कटौती होने के पश्चात Commutation की, और उनको नेट Pension जो जिसको रेजिडुअरी Pension बोलते हैं वो बीस हज़ार बन जाएगा। जो बची हुई Pension होती है Pension में से Commutation का हिस्सा घटाने के बाद जो Pension बचती है उसको हम रेजिडुअरी Pension बोलते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें एक प्रावधान किया गया क्या कि जो कर्मचारी इनवैलिड Pension पर जाते हैं, यदि कोई कर्मचारी इनवैलिड Pension पर जाता है या इनवैलिड Pension पर ना जा करके इनवैलिड तो हो गया, लेकिन अंडर सेक्शन सैंतालीस और पीडब्ल्यूडी एक्ट उन्नीस सौ पचानवे के तहत जिसको रिटेन कर लिया जाता है क्योंकि उसको निकाला नहीं जाता, तो ऐसे मामले में भी उसको Commutation Pension नहीं मिलती। कब तक? जब तक के मेडिकल बोर्ड का एग्जामिनेशन ना हो जाए। और दोस्तों इसके साथ ये कहा कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है वो जिसके खिलाफ डिपार्टमेंटल या जुडिशरी प्रोसीडिंग भी चल रही है कि समय या जारी है रिटायरमेंट के समय, उसको भी ये Commutation Pension का लाभ तब तक नहीं मिलेगा जब तक कि वो बरी ना हो जाए। जब तक उसकी ये चलेगी तब तक नहीं मिलेगी, अर्थात उसको कुछ भी हिस्सा कम्यूट नहीं होगा। लेकिन रूल सौ जो है उसमें एक विशेष प्रावधान कर दिया गया है। ये एक समझने वाली बात है रूल सौ में क्या कि Commutation Pension जो है वो वास्तविक है on the date on which, किस कब, जब ये तारीखें आती हैं, अर्थात किसके लिए, एक एप्लीकेशन फार्म दो में, पेन दो में कर्मचारी के द्वारा भर दी गई है, उस दिन से वो और हेड ऑफ ऑफिस को प्राप्त हो चुकी है, उस दिन से उसकी Commutation के लिए वो वास्तविक रूप से एंटाइटल हो जाता है। और दूसरा क्या है कि कंपिटेंट मेडिकल अथॉरिटी जब उसका मेडिकल रिपोर्ट, जिसकी मेडिकल रिपोर्ट की आवश्यकता होती है, उस मामले में बताया गया है मेडिकल सर्टिफिकेट की रिपोर्ट का जो है हिस्सा पार्ट तीन फार्म पेन चौदह का, उसमें हस्ताक्षर कर दे मेडिकल अथॉरिटी, उस वक्त से वो Commutation of Pension का हकदार बन जाता है। और तीसरी प्रकार बताई कि यदि पेंशनर की मृत्यु हो जाए कब, after the date on which commutation become absolute, ये दो तारीखें कि उसने एप्लीकेशन भर दी और उसके हेड ऑफ ऑफिस को प्राप्त हो चुकी, या मेडिकल बेस पे उसके जो है ना Commutation मांगी जा रही है और वो मेडिकल सर्टिफिकेट साइन हो चुका है, इन दोनों सूरत में यदि उसकी पेंशनर की डेथ हो जाती है तो उसके घर वालों को, उसके परिजनों को Commutation वैल्यू अदा की जाएगी फैमिली मेंबर को। कैसे? जैसे कि डेथ कम रिटायरमेंट ग्रेचुटी भी मिलती है उन्हीं प्रावधानों के अनुसार जो उसमें हकदार हैं डीसीआरजी के क्लेम लेने के लिए, वही परिजन उसके, उनको Commutation Pension भी दे दी जाएगी और उनसे रिकवरी नहीं होगी। ये एक्सेप्शन बताई है क्या कि this provision shall not be applicable in case of death while in service. यदि सर्विस रिटायर नहीं हुआ कर्मचारी और सर्विस के दौरान अभी है और उसने ये फार्म भी नहीं भरे हैं जो ऊपर बताया है कि ना Commutation का फार्म हेड ऑफिस छः महीने पहले भरा जाता है ना, ये उस मामले की बात है। छः महीने से पहले सर्विस में होते हुए यदि कर्मचारी की डेथ हो जाती है तो उस मामले में ये एप्लीकेबल नहीं होते हैं। आगे बताया कि क्या ये Commutation की ऑप्शन जो ऊपर बताई गई थी मे ऑप्ट कर्मचारी यदि उसने ऑप्शन एक बार दे दी तो क्या ये विड्रा भी की जा सकती है, वापस भी ली जा सकती है। रूल 104 में इसका प्रावधान किया गया है कि विड्राल ऑफ एप्लीकेशन कैसे कि हाँ एप्लीकेंट एप्लीकेशन देने के बाद, हेड ऑफिस को देने के बाद अपनी एप्लीकेशन को, Commutation को वापस भी ले सकता है। कब तक? इससे पहले कि वो पीएजी को ना भेजी गई हो, अर्थात उसका Pension केस बना करके प्रिंसिपल अकाउंटेंट जनरल हरियाणा को ना भेजा गया हो और Commutation की एप्लीकेशन उसको ना भेजी गई हो, ये दो पर दो बातें होगी, Pension केस और Commutation. कई कई बार क्या आमतौर पर ये इकट्ठा भेजा जाता है, लेकिन कई मामलों में अलग अलग रूप में भेजा जाता है। तो ये वहाँ बात है, जब तक ये Commutation की एप्लीकेशन उसकी पीएजी को नहीं भेजी जा रही है तब तक वो विड्रा कर सकता है, वापस ले सकता है। ये जरूरी नहीं कि सबको ही कंपलसरी है Commutation ऑफ Pension लेना, ये ऐच्छिक है, इच्छा जाहिर करनी है, ऑप्शन देनी है। रूल 106 में प्रावधान किया गया कि जो आपने कम्यूट करवाई है Pension का पोर्शन, उसकी रिकवरी कैसे होगी। कहा कि Commutation Pension की रिकवरी जो है उसकी शर्तें हैं, वो क्या शर्तें हैं, वो ये हैं। पहली शर्त बताई क्या कि Commutation Pension उस दिन से ऑपरेटिव होगी। किस दिन से रिकवरी ऑपरेटिव होगी? जिस दिन उसको भुगतान किया गया ट्रेजरी अफसर के द्वारा या बैंक के द्वारा, जिस दिन उसको भुगतान किया गया है उस दिन उसकी रिकवरी होनी शुरू हो जाएगी। और ये अमाउंट जो है उसकी जो रिकवरी की है ये उसकी Commutation में से लेस करेंगे, अर्थात the amount of recovery shall not be less than the commuted portion of pension. अब किस्त की रकम कितनी है वो बताइए ये कि जितना पोर्शन उसने कम्यूट कराया था उतनी अमाउंट उसकी रिकवरी होगी, अर्थात सोलह हजार कराई है तो सोलह हजार और बीस हजार कराई है तो बीस हजार प्रति माह के हिसाब से उसकी Pension से रिकवरी होगी। आगे बताया कि यदि whenever a pensioner desire to make payment over and above the amount of commuted portion of pension, it may be allowed by the pension disbursing authority during the period of 15 year from the date of authorization of commutation of pension. कि यदि कर्मचारी इस अमाउंट से ज़्यादा कभी भी ये, ये जो बताई है प्रति माह की, इससे ज़्यादा पंद्रह साल के भीतर भीतर during the period of fifteen year कोई आदमी, कोई कर्मचारी सोचता है कि मैं वापस कर देता हूँ सारी दस साल के बाद, बारह साल के बाद, तो वो करा सकता है। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको अथोराइज करेगी। कौन है वो? Pension sanctioning, pension disbursing authority अर्थात ट्रेजरी अफसर उसको अलाउ करेगा, परमिट करेगा, तभी होगा। इसमें एक शर्त और है, प्रावधान हो रहा है क्या, provided total amount already recovered और to be recovered shall not exceed the total amount of 180 installment. ये जो उसने ये जो प्रावधान बताया कि पंद्रह साल के भीतर भीतर बची हुई रकम सारी की सारी या कुछ हिस्से में जमा करवा सकता है लमसम भी, तो वो सारी रकम कितनी होगी, बची हुई राशि और जो अदा की गई राशि वो सारी की सारी टोटल रकम 180 महीने की किस्तों से ज़्यादा नहीं होगी Commutation पोर्शन का, अर्थात सोलह हज़ार मल्टीप्लाइड बाई ये सोलह हज़ार रुपये जो उसने कराए थे या बीस हज़ार कराए थे मल्टीप्लाइड बाई वन एट्टी, इससे ज़्यादा नहीं होगी। वन एट्टी किस्तें होती है पंद्रह साल की, वो आधार लिया गया। अब ये देखिए, मैं आपको इसका एक उदाहरण बताता हूँ कि कितनी रकम मिलती है, कैसे उसकी रिकवरी होती है और क्या ये जब हम वापस करते हैं हमें कितनी रकम वापस करनी पड़ती है। जो सोलह हज़ार रुपये महीना या बीस हज़ार रुपये महीना हमें प्राप्त हुआ Commutation का और वो रिकवरी हो रही इसी रेट पर प्रति माह, तो ये कितना बनता है पंद्रह साल में। देखिए, सभी कर्मचारी हैं एक्सेप्ट जुडिशियल, जिसमें ग्रुप ए बी सी और डी के कर्मचारी सारे आते हैं, जुडिशियल ऑफिसर छोड़ करके। सोलह हज़ार वाला हम केस लेते हैं, सोलह हज़ार रुपये किसको, group A B and C के कर्मचारियों का ये उदाहरण है पहले, जो अट्ठावन साल की आयु प्राप्त होने के बाद रिटायर, उनका सोलह हजार रुपये के रेट से इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे बारह से, ये फार्मूला है, और मल्टीप्लाई करेंगे आठ पॉइंट तीन सौ इकहत्तर से। ये आठ पॉइंट तीन सौ इकहत्तर क्या है दोस्तों, आठ पॉइंट तीन सौ इकहत्तर आपकी किताब के अंदर एक टेबल दी हुई है, शेड्यूल दिया हुआ है, जिसमें एज के हिसाब से बताया गया है, अर्थात 59 का जब हो गया वहां पे उसको आठ पॉइंट तीन सौ इकहत्तर के हिसाब से उसको मल्टीप्लाई करेंगे। ये फैक्टर गवर्नमेंट का निकाला हुआ है, इसको मल्टीप्लाई करने के पश्चात हमारी राशि आई सोलह लाख सात हजार दो सौ बत्तीस रुपये। इसी तरह से ग्रुप डी के कर्मचारियों के लिए फार्मूला जो साठ साल के रिटायर होते हैं, इनका नेक्स्ट ईयर बर्थ ईयर लिया जाएगा, वो है इकसठवां वर्ष। जब Commutation कैलकुलेशन करेंगे तो जो ये आठ पॉइंट तीन सौ इकहत्तर का फैक्टर आया था, वहाँ पे इकसठ के सामने आप देखेंगे सिक्सटी वन के सामने आठ पॉइंट वन नाइन फोर, तो यहाँ इसका फैक्टर बदल गया, रकम वही है उसकी चालीस परसेंट सोलह हज़ार, यदि मान लो उसकी सोलह हज़ार Commutation पोर्शन चालीस परसेंट बनता है और बारह से मल्टीप्लाई करेंगे और आठ पॉइंट एक सौ चौरानवे से मल्टीप्लाई करेंगे, ये मल्टीप्लाइकेशन होने के पश्चात जो इनको रकम आएगी निकल के वो आएगी पंद्रह लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये। क्योंकि यहाँ पे फैक्टर आठ पॉइंट एक सौ चौरानवे का था और यहाँ आठ पॉइंट तीन सौ इकहत्तर का था, इसलिए दोनों की अमाउंट में अंतर आया। अब ये रिकवरी होगी दोस्तों एक सौ अस्सी महीने में, पंद्रह साल में इनकी रिकवरी होनी है। पंद्रह साल का मतलब ये नहीं कि जिस डेट को भुगतान हुआ उससे लेकर पंद्रह साल नहीं, जिस जिस दिन से उसकी रिकवरी शुरू हुई वो एक सौ अस्सी किस्तें होंगी। कई बार क्या होता है, तीन चार महीने बाद कर्मचारी को भुगतान होता है रिटायरमेंट के, लेकिन सैंक्शन वो अर्ली हो जाती है। जब ट्रेजरी अफसर भुगतान करता है तो वो क्या करता है, देखता है कि चार किस्तें इसकी ड्यू हो गई, चार महीने इसको लेट भुगतान मिला, तो वो क्या करता है, चार किस्तें इकट्ठी काट लेता है उसकी उस महीने में, जिस महीने में उसको भुगतान किया गया, चार महीने की रिकवरी करके भुगतान देगा, अर्थात 180 से ज़्यादा नहीं कर सकता, क्योंकि पंद्रह साल उसके पूरे करने हैं, पंद्रह साल में एक सौ अस्सी मन किस्तें पूरी करनी है उसके लिए, क्योंकि जो चार महीने लेट हो गया था उसका बैलेंस करने के लिए वो चार महीने की इकट्ठी किस्तें काट के एक सौ अस्सी महीने बनाएगा और फिर ये सोलह हज़ार रुपये प्रति माह के हिसाब से रिकवरी करता है। अब ये देखिए दोस्तों, पंद्रह साल की अर्थात एक सौ अस्सी महीने की किस्तें कटी कितनी, सोलह हज़ार रुपये के हिसाब से कितना भुगतान करना पड़ेगा, सोलह हज़ार मल्टीप्लाइड बाई वन एट्टी, अट्ठाईस लाख अस्सी हज़ार का भुगतान करना पड़ा। कहाँ, जब उसको सोलह हज़ार सोलह लाख सात हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये मिले थे। तो देखिए दोस्तों, इस सूरत में उसको ब्याज अदा करना पड़ा, ज़्यादा रकम अदा करनी पड़ी, कितनी, बारह लाख बहत्तर हज़ार। कहने का भाव ये है, सोलह लाख रुपए उसको मिले, बारह लाख रुपए बारह लाख बहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ रुपये और अदा करेगा, जिससे भुगतान अट्ठाईस लाख अस्सी हज़ार का करना पड़ेगा। इसी तरह दोस्तों ग्रुप डी के जो कर्मचारी हैं, इसका जो भुगतान हुआ था पंद्रह लाख तिहत्तर हज़ार का, इसको सो, भी सोलह हज़ार से, क्योंकि सोलह हज़ार की इसकी बनी थी ना, और सोलह हज़ार से इसको कितना अदा करना पड़ा, अट्ठाईस लाख अस्सी हज़ार, इसको भी उतना अदा करना पड़ा, क्योंकि सोलह हज़ार है, लेकिन इसको बारह हज़ार, बारह लाख की अपेक्षा तेरह लाख रुपया अदा करने पड़ेंगे, क्योंकि इसका फैक्टर का रेट कम था। अगर जो हम यहाँ बारीकी से देखेंगे तो ये अंतर मिलेगा हमारे को। अर्थात कहने का भाव ये है, ग्रुप डी के कर्मचारियों को उनकी अपेक्षा थोड़ा कम पैसा मिलता है और ज़्यादा अदा करना पड़ता है। इसी तरह जुडिशियल ऑफिसर जो हैं उनका भी हम देखते हैं तो देखते क्या पाया, बीस हज़ार रुपये उनकी Commutation of Pension हुई, बारह से गुणा करेंगे और यही फैक्टर है उनका, क्योंकि साठ साल में रिटायर हुए थे, इकसठ में साल की उनका फैक्टर लेना पड़ेगा आठ पॉइंट एक सौ चौरानवे, इससे उनको उन्नीस लाख छियासठ हज़ार पाँच सौ साठ रुपये Commutation of Pension के प्राप्त हुए, लेकिन बीस हज़ार प्रति माह की दर से छत्तीस लाख का भुगतान करना पड़ेगा पंद्रह साल में। किस्ता उनकी भी उतनी ही है। और दोस्तों ये क्या कितना पैसा हुआ, सोलह लाख तैतीस हज़ार चार सौ चालीस रुपये इनको ज़्यादा अदा करने पड़ेंगे। तो ये दोस्तों Commutation का हिस्सा था। आगे नोट दिया है इस रूल में वन क्या कि जब Commutation of Pension एक बार अथराइज हो जाती है तो क्या वो दोबारा रिवाइज भी होगी कि हाँ, एक बार Commutation Pension मिलने के पश्चात यदि बाद में उसकी किसी भी प्रकार से रिवीजन होती है पे में या कोई और कारण है, यदि उसकी बढ़ती है Pension तो उसकी Commutation भी विद रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट रेज हो जाएगी, रिवाइज हो जाएगी। किसके द्वारा? प्रिंसिपल अकाउंटेंट जनरल हरियाणा के द्वारा, और उसकी रिकवरी भी उसी तरह एडजस्ट की जाएगी, क्योंकि पंद्रह साल से अधिक नहीं रखनी, उसकी रिकवरी भी उसमें एडजस्ट हो जाएगी, अर्थात जब उसकी रिकवरी होगी तो उसमें बढ़ोतरी हो जाएगी, पंद्रह साल से ज़्यादा नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे कहा कि नोट दो में कि उस अवस्था में Commutation पोर्शन का, Commutation Pension की कोई रिकवरी नहीं होगी। कब? यदि पेंशनर की डेथ हो जाती है और उसके या Commutation फॉर्म का फार्म एजी को चला गया, उसके बाद डेथ हो जाती है कर्मचारी की और उसके परिजनों को जब फैमिली Pension मिलनी शुरू हो जाती है तो उसमें से उसकी रिकवरी नहीं होगी, अर्थात ये माफ है। इस सूरत में यदि डेथ हो जाए तो उसकी चाहे अगले दिन डेथ हो जाए रिटायरी की, Commutation of Pension का पैसा प्राप्त करने के तुरंत बाद यदि उसकी डेथ हो जाती है तो परिजनों से उसकी रिकवरी नहीं होगी। लेकिन यदि वो प्रभु सबके साथ ऐसा करे कि सबकी आयु लंबी करे और वो ये भुगतान करके करें सारा का सारा एक सौ अस्सी महीने में, तो उनको इंटरेस्ट भी अदा करना पड़ेगा। तो ये दोस्त, इससे कर्मचारी जो रिटायर होने वाला है वो एक मुश्त जब रकम मिलती है उससे फायदा उठाता है। तो कहने का भाव ये है कि क्या कर्मचारी को Commutation of Pension लेनी चाहिए? मेरी ये कैलकुलेशन देखने के पश्चात ये राय है कि हाँ, Commutation लेना फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि उससे वो अपनी लाइबिलिटी भी दूर कर सकता है, सरकार से पैसा मिलेगा, किसी और से उधार नहीं लेना पड़ेगा। और यदि उसकी फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी है तो उसको वो किसी अन्य सोर्स में, बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट भी करा सकता है। समय समय पर रेट रिवाइज होते हैं और इससे पैसा अधिक ही मिलेगा उसको, तो इस सूरत में भी फ़ायदा है। तो अर्थात कहने का भाव ये हुआ कि Commutation of Pension कराने में फ़ायदा है।
तो ये देखा दोस्तों आपने Commutation of Pension कैसे होती है सिविल सर्विस में और जुडिशियल सर्विस में। सभी प्रावधान आपने ध्यान से देखे और सुने। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, और यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर भी अवश्य करें, और जो मेरे चैनल से अभी भी जुड़े हैं वो मेरे चैनल को बेल आइकॉन का बटन दबा करके सब्सक्राइब भी करें, ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और जो मैं, मैंने पहले वीडियो में बताए हैं, आज फिर बताता हूं कि हमारे चैनल की तरफ से आपकी सुविधा के लिए कुछ पर्क्स, कुछ फैसिलिटी प्रदान की गई हैं जो कि पेड होंगी। वो आप मेरे वीडियो जैसे ही मेरा वीडियो खोल लेंगे, प्रत्येक वीडियो के नीचे आपको मेरा ज्वाइन बटन दिखाई देगा। आप उस बटन को दबा करके मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और जो फैसिलिटीज़ हैं उनको आप प्राप्त कर सकते हैं। उसका भी आपको लाभ होगा। उसमें सारे डिटेल आप बताई जाए गई है, आप पढ़ लें। और यदि आप उसमें कोई मेंबरशिप लेना चाहता है, कोई सी भी चार प्रकार की हैं, तो आप वो प्रक्रिया अपना करके मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं, वो सुविधा भी आपको प्राप्त हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों, मेरे चैनल के द्वारा अर्थात मेरे द्वारा ही Expert Advice भी दी जाएगी। उसके लिए आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे चैनल का ऑफिशियल टेलीफोन नंबर मिलेगा। आप उस पर कॉल करके आगे की प्रक्रिया जान करके मुझसे Expert Advice भी ले सकते हैं। वीडियो के अंत में नमस्कार।